आपके भी नंबर पर WhatsApp की तरफ से वेरिफिकेशन कोड नहीं आ रहा है और आपके सामने लिखा हुआ आ रहा है resend SMS in twelve hours या सेवन आवर्स या फिर उससे भी ज़्यादा टाइम, तो कैसे आप इस problem को फिक्स कर सकते हैं, आज इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में अगर आप नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को SBSCRIBE कर दीजिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको WhatsApp की ऐप इन्फो पे जाना है। ऐप इन्फो पे जाने के लिए आप सिंपली जाइए सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर जाने के बाद आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं मैनेज ऐप्स, ठीक है, मैनेज ऐप्स, ठीक है, या फिर आपको मिल भी जाएगा इजीली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैनेज ऐप्स पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर आ, सर्च करना है WhatsApp, ठीक है, ठीक है। WhatsApp सर्च करने के बाद इसकी ऐप इन्फो पे आ जाइए। ऐप इन्फो पे आने के बाद आपको स्टोरेज पर जाना है और इसे इसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। इसके बाद गाइज़ आपको इसकी ऐप परमिशंस पर जाना है और इसे यहाँ पर एक लोकेशन की परमिशन एनेबल होगी, आपको इसे डिसेबल कर देना है, ठीक है। इसके बाद आपको अदर परमिशंस पर जाना है और यहाँ पर आपको रीड सर्विस एसएमएस आपको इसे एनेबल रखना है और एक और ऐप परमिशन पर आपको ये एसएमएस की परमिशन को एनेबल रखना है, ठीक है। इतना करने के बाद गाइज़ आपको अपने WhatsApp को दोबारा ओपन करना है। यहाँ पर आपको अपना नंबर एंटर कर देना है। ओके, हमने हमारा नंबर एंटर कर दिया है। इसके बाद आपको आ, ये देखिए यहाँ पर फिर से वही लिख कर आ रहा है resend SMS in twelve hours. अब आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर। आ, सेटिंग्स पर आ जाने के बाद यहाँ फिर से आप सर्च कीजिए डेट एंड टाइम। सिंपली इतना सर्च करने के बाद आपके सामने डेट एंड टाइम की सेटिंग्स आ जाएंगी। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम का ये जो ऑप्शन है इसे ऑफ कर देना है, इन दोनों को, ऑटोमेटिक टाइम जोन को भी। इसके बाद गाइस आपको सेट टाइम पर जाना है और इसे एक घंटा बढ़ा देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो ये देखिए resend SMS in eleven hours. अब फिर से हम इसी पे जाते हैं और इसे फिर से गाइस आप एक एक करके कीजिएगा। गाइस अगर आप एक साथ कर देंगे, जैसे एक साथ आप टाइम बढ़ा देंगे तो ये जो ट्रिक है वो काम नहीं करेगी, आपको एक एक करके ही करना है, ठीक है। तो इस, इस तरीके से आपको धीरे धीरे बढ़ाते जाना है जब तक कि ये टाइम पूरी तरह से ख़त्म ना हो जाए। आप अभी आर बढ़ा रहे हैं, ठीक है, अगर जैसे ही मिनट में आ जाए तो आप मिनट को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको धीरे धीरे कर लेना है और जैसे ही गाइस ये इसका टाइम कम हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तो आपके सामने ये जैसे कॉल मी का ये ऑप्शन आ रहा है वैसे ही Resend SMS का भी ऑप्शन आ जाएगा। ये करते हुए एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपका डेटा जो है वो ऑफ होना चाहिए, ठीक है। तो आप अपने डेटा को ऑफ़ कर लीजिएगा। मैं ये डेटा आपको बताना शुरू में भूल गया था, बट आप ये ध्यान रखिए आपका डेटा ऑफ होना चाहिए।
अब गाइस जैसे ही यहाँ पर ये एट आवर्स का भी हम ऐसे एक एक घंटे करते हुए कंप्लीट कर लेंगे, हमारे पास Resend SMS का भी ऑप्शन शो हो जाएगा। तो गाइस अगर आपको इससे रिलेटेड कोई और इशू है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, बट कमेंट करने से पहले चैनल को SBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही आप कमेंट करते हो चैनल को SBSCRIBE कर लेते हो तो आपके कमेंट के राइट साइड पर एक बैच आ जाता है और उसकी हेल्प से आपका कमेंट सबसे टॉप पे आ जाता है और सबसे पहले मैं आपको रिप्लाई कर पाता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को SBSCRIBE कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching, bye bye.